आलस्य की वजह से मीन राशि वालों के काम प्रभावित हो सकते हैं, इसलिए आलस्य से बचिएगा। किसी भी काम में डिले ना करें। कई बार ऐसा होता है कि हमें लगता है कि ये काम हम बाद में कर लेंगे, थोड़ी देर बाद कर लेंगे, तो ऐसे में वो काम डिले हो जाता है। आप आलस्य अपने कार्यों के दौरान ना दिखाएं। आलस्य सबसे बड़ा शत्रु है। पूरी ऊर्जा के साथ काम करने का दिन है। बृहस्पतिवार का दिन मीन राशि वालों के लिए बहुत ही लाभदायक है, क्योंकि आपकी राशि का स्वामी भी बृहस्पति होता है और बृहस्पतिवार का दिन बृहस्पति ग्रह से कनेक्टेड होता है। तो पूरी ऊर्जा के साथ काम करें। कटुवाणी का प्रयोग ना करें। किसी से भी बात कर रहे हैं, घर में बात कर रहे हैं, ऑफिस में बात कर रहे हैं या कहीं मीटिंग में बात कर रहे हैं, तो बातचीत के दौरान विनम्र भाषा का प्रयोग करिए। कटुवाणी का प्रयोग करेंगे तो आपको ही आगे चल के नुकसान होगा, इसलिए भाषा मधुर रखें और बड़ी विनम्रता से जो भी आपको कहना है अपनी बात कहिएगा, तो उससे आपके काम भी बनेंगे और आपका सम्मान भी बढ़ेगा। खर्चों पर कंट्रोल करना होगा। आपके खर्चे बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और इसकी वजह से बजट बिगड़ सकता है, इसलिए ध्यान रखिएगा, अपने खर्चों को अपने बजट के हिसाब से कंट्रोल करिए। जो चीज़ें अभी ज़रूरी नहीं हैं उन पर धन खर्च करने से बचना चाहिए। शुभ रंग है हल्का पीला। हल्के पीले रंग की ड्रेस आज पहनेंगे तो आपका लक और बढ़ जाएगा। पीला रंग भगवान बृहस्पति का ही रंग माना जाता है, बृहस्पति ग्रह का रंग माना जाता है और मीन राशि की स्वामी का जो स्वामी है वो बृहस्पति है, तो बृहस्पति का रंग होता है पीला। तो पीले रंग की ड्रेस यदि आप पहनेंगे तो आपका लक और बढ़ेगा, कार्यों में सफलता मिलेगी। उपाय क्या करें? अपने दिन को और अच्छा बनाने के लिए आज भगवान विष्णु की आरती करिए। आप अपने घर में कर सकते हैं। यदि भगवान विष्णु की छोटी सी मूर्ति है या चित्र है तो उसके सामने घी का दीपक जला करके आरती करिए।